हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि इसके लिए आपको किसी भी तरह का कोई पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं हमारे आज की क्लास। तो हम पढ़ रहे थे अपना पार्ट तीन जिसका नाम था कोयला और पेट्रोलियम। ठीक है, तो हमने क्या जान लिया था लास्ट क्लास में? लास्ट क्लास में हमने अपने पाठ का परिचय देखा था कि हम इस क्लास में या इस पाठ में कौन-कौन सी चीज़ों को कवर करने वाले हैं, कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं, किस-किस चीज़ों पे बात करने वाले हैं। ठीक है, इसके साथ ही हमने क्या देखा था, हमने बात की थी प्राकृतिक संसाधनों की। किसकी बात की थी? प्राकृतिक संसाधन की। संसाधन क्या होते हैं? प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं? जो प्रकृति से हमें प्राप्त हैं। ठीक है, और इसके अंदर भी हमने दो तरह के संसाधन देखे थे। एक कौन से? अक्षय प्राकृतिक संसाधन और एक मानवीय क्रियाकलापों द्वारा मानवीय क्रियाकलापों द्वारा खत्म होने वाले या नष्ट होने वाले, कुछ ऐसे भी संसाधन थे। ठीक है, नाम अलग हो भी जाए तो अर्थ एक ही है। तो एक थे जो मानव की क्रियाकलापों के द्वारा जिनको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो खत्म नहीं होंगे। ठीक है, और दूसरे ऐसे थे जिन जो क्या हो रहे हैं, मानव के क्रियाकलापों के द्वारा नष्ट हो रहे हैं, खत्म हो रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमने दो चीजें देख ली थी। आज हम क्या बात करने वाले हैं? आज हम बात करेंगे ईंधन की। किसकी? ईंधन की। यहाँ पे जो हमारा पार्ट है जिसका नाम है कोयला और पेट्रोलियम, तो ये कोयला और पेट्रोलियम है क्या? ये एक तरह से ईंधन ही है। ठीक है, तो आज हम क्या करेंगे, आज हम इसी ईंधन के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ईंधन होता क्या है। तो देखिए, ईंधन एक ऐसा पदार्थ है जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। तो ईंधन है क्या? ईंधन एक ऐसी चीज है, चाहे वो क्या हो जाए, ईंधन के उदाहरण में अगर मैं लिख लूं लकड़ी, कोयला, ठीक है, पेट्रोल भी लिख लेती हूं, एलपीजी, सीएनजी, ये सभी अगर मैं मान हम ले लेते हैं कि क्या है, ये सभी हैं ईंधन, ठीक है। अब ये जितने भी ईंधन हैं ये सब क्या करेंगे, ये जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में ये सभी क्या करेंगे, बहुत ही बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न करेंगे, ठीक है। इस लाइन का मतलब समझ आ रहा है? अगर हम ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं बोलेंगे तो हम उसे अच्छे से क्या परिभाषित ही नहीं कर पाएंगे। तो ईंधन वही पदार्थ होते हैं जो क्या, देखो हमें पता है कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या होगा, कोई चीज जलेगी। जब कोई चीज जलती है तो क्या होती है, ऊर्जा उत्पन्न होती है, ठीक है। क्या होता है, ऊर्जा उत्पन्न होती है, ठीक है। तो जब बड़ी मात्रा में ऑक्सीजन की उपस्थिति में ऊर्जा उत्पन्न होती है और जो उस ऊर्जा को उत्पन्न करते हैं वो क्या कहलाते हैं, वो ईंधन कहलाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, ईंधन को प्राकृतिक ईंधन और व्युत्पन्न ईंधन के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। अब क्या कर सकते हैं हम, ईंधन को दो भागों में क्या कर देंगे, वर्गीकृत कर देंगे। एक क्या हो जाते हैं, एक हो जाएंगे प्राकृतिक, ठीक है, एक हो जाते हैं प्राकृतिक और दूसरे क्या हो जाते हैं, व्युत्पन्न, ठीक है। इनको और क्या कह सकते हैं, इनको हम कह लेंगे प्राथमिक और द्वितीयक, ठीक है। तो इस प्रकार से हमने क्या किया, ईंधन को दो भागों में वर्गीकृत कर दिया, ठीक है। कौन कौन से, प्राकृतिक और और व्युत्पन्न। गुड। जो प्राकृतिक ईंधन है यही प्राथमिक ईंधन भी कहलाते हैं, जो व्युत्पन्न ईंधन है वही द्वितीयक ईंधन भी कहलाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं कि प्राकृतिक और व्युत्पन्न ईंधन क्या होते हैं। यदि कोई ईंधन अपनी प्राकृतिक अवस्था में मौजूद है तो उसे प्राकृतिक ईंधन कहा जाता है। जब कोई ईंधन जो है वो हमें प्रकृति के द्वारा जैसा दिया गया है उसी रूप में उपलब्ध है और हमने उसका क्या किया, उसी रूप में प्रयोग कर लिया जैसा वो हमें प्रकृति से मिला, तो वो क्या कहलाया, वो कहलाएगा प्राकृतिक ईंधन, ठीक है। समझ आ रहा है? प्राकृतिक अवस्था में उसकी जैसी अवस्था है वो उसी रूप में मिला, हमने उसका प्रयोग कर लिया, तो ये क्या हो गया, प्राकृतिक ईंधन हो गया, ठीक है। वहीं बात करें व्युत्पन्न की, द्वितीयक की, तो यदि किसी ईंधन को उसकी गुणवत्ता में सुधार करने के लिए संसाधित किया जाता है तो उसे व्युत्पन्न ईंधन कहा जाता है। अब कभी-कभी क्या होता है, कुछ ईंधन हमको इस प्रकार से प्राप्त होता है कि वो मतलब प्राकृतिक अवस्था में हम उसका प्रयोग कर ही नहीं सकते, ठीक है। मिला तो हमें ईंधन, लेकिन अगर हम उसमें थोड़ा सा सुधार कर दें, थोड़ा सा उसको और अच्छा बना दें, तो हम क्या कर सकते हैं, हम उसका प्रयोग कर सकते हैं, हमारे वो बहुत काम आ सकता है। तो ऐसे ईंधन जो प्राकृतिक रूप से जब वो मिले हमें तो वो प्रयोग के लायक नहीं थे, लेकिन अगर उनमें थोड़ा सा हम सुधार कर दें, चेंज कर दें, तो वो क्या हो जाएंगे, वो हमारे लिए बहुत यूजफुल हो जाएंगे, बहुत प्रयोग में आने वाले हो जाएंगे, है ना। तो जो ऐसे ईंधन होते हैं जिनमें क्या करना पड़ता है, सुधार करना पड़ता है थोड़ा सा, वो क्या कहलाएंगे, वो व्युत्पन्न या फिर द्वितीयक ईंधन कहलाएंगे। अच्छा इसका उदा अच्छा इसका उदाहरण क्या ले लें, प्राथमिक का लकड़ी। लकड़ी जिस भी पौधे की, पेड़ की होगी, वो क्या है, प्राथमिक ईंधन। लकड़ी ली, जला दी, प्राथमिक ईंधन है। वहीं अगर हम द्वितीयक की बात करें, व्युत्पन्न की बात करें, तो क्या मैं इसमें पेट्रोल ले सकती हूँ? अब कुछ बच्चे बोल रहे होंगे मैम पेट्रोल क्यों, आप तो बोल रहे हो पेट्रोलियम, है ना, हमारे पाठ का नाम है पेट्रोलियम। तो बेटा एक बात बता दूं कि पेट्रोलियम जो है वो एक अलग चीज है, पेट्रोलियम एंड पेट्रोल सेम नहीं है, ठीक है। <clears throat> पेट्रोल जो है, पेट्रोलियम में कुछ सुधार करना पड़ता है, मतलब कि उसका जब प्योरिफिकेशन होता है तो उसके बाद एक समय आता है जब हमें क्या मिलता है, पेट्रोल मिलता है। तो पेट्रोलियम ही पेट्रोल नहीं कहलाएगा। तो पेट्रोल बनाने के लिए क्या किया गया, थोड़ा सा उसमें सुधार किया गया, तब जाके हमको पेट्रोल मिला। तो ये व्युत्पन्न में हो जाएगा। और ये लकड़ी जो है, लकड़ी में हमने कोई सुधार नहीं किया कि बढ़िया से हमने उस पर पेंट लगाया या तेल की परत लगा रहे हैं केरोसिन की कि बहुत अच्छा जले, ऐसा कुछ थोड़ी ना कर रहे हैं हम। लकड़ी हमको जिस रूप में मिली प्रकृति के द्वारा जैसी दी गई, उसे हमने जलाया और उसने क्या किया, ईंधन का कार्य किया। तो लकड़ी तो प्राथमिक और प्राकृतिक हो गई, पर पेट्रोल जो है ये व्युत्पन्न या द्वितीय कहलाएगा। आ रही है बात समझ? जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ आप लोग, आ रही है बात समझ? समझ आ रहा है कि ईंधन क्या है, प्राथमिक द्वितीयक ईंधन क्या है, या फिर प्राकृतिक या व्युत्पन्न ईंधन क्या है? बेटा बहुत डिटेल आप अगर बोलोगे तो मैं इसे और भी डिटेल में बताऊंगी, लेकिन इसके लिए आपको बोलना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने समझ लिया ईंधन कैसे कैसे होते हैं, ठीक है, इनके उदाहरण से भी हमने समझ लिया। ऐसा नहीं कि बस हमने दिया और लिख दिया, बस काम खत्म। उदाहरण दिया, उदाहरण के साथ मैंने आपको समझाया। और ये जो बात है पेट्रोलियम वाली जो आपको नहीं अभी समझ आ रही होगी, तो चिंता नहीं करना है कि मैम आपने आधा अधूरा छोड़ दिया, आपने आधा ही बताया कि पेट्रोलियम एंड पेट्रोल सेम नहीं होता और ऐसा ऐसा होता है, तो आधा नहीं छोड़ा है। हमारे पाठ का ही नाम है कोयला एंड पेट्रोलियम। क्या है हमारे पाठ का नाम? हमारे पाठ का नाम है कोयला और पेट्रोलियम। तो हम इसमें यही तो पढ़ने वाले हैं, हम कोयला पढ़ने वाले हैं और हम पेट्रोलियम ही पढ़ने वाले हैं। लेकिन उससे पहले हम ये सारी चीज़ें क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि कोयला और पेट्रोलियम दोनों ही क्या हैं, दोनों ही एक प्रकार के ईंधन हैं, ठीक है। ईंधन, ईंधन के तौर पे उनका प्रयोग किया जाता है। तो हमको ये भी तो पता होना चाहिए कि हमारे प्राकृतिक संसाधन क्या हैं, फिर हमारे प्राकृतिक संसाधन कितने प्रकार के होते हैं। फिर उसके बाद ईंधन जब मैं शब्द लूँगी, जब मैं अगर कोयला या पेट्रोलियम जब पढ़ाऊंगी और मैं बोलूँगी कि ईंधन है या ऐसा कुछ भी शब्द यूज़ करूँगी, तो आप फिर सोच में पड़ जाओगे मैडम ने ईंधन बोला लेकिन ये ईंधन क्या है। इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, मैं आपको पहले ईंधन भी बता रही हूँ, है ना। जब हम ईंधन को समझ लेंगे तो आगे अगर ये शब्द आएगा तो हमको ऐसे फटाक से समझ आ जाएगा कि अरे हाँ, हमने तो पढ़ा था ईंधन के बारे में, क्या होता है। तो ईंधन बेटा पहली चीज ये याद रखना कि क्या है ईंधन, वो है जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या करता है, बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न करता है, ठीक है, उसी को ईंधन कहते हैं। और ऐसी जितनी भी चीजें हैं जिसको हम जलाएंगे वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में, तो वो क्या करेंगे, वो ऊर्जा प्रदान करेंगे, तो वो सभी ईंधन कहलाएंगे। अगर देखिए मैंने यहाँ पे लकड़ी लिया, हमको पत्थर भी तो मिलता है ना, यहाँ मैं लिख देती हूँ। अब अगर बात कर ले पत्थर की, पत्थर क्या है, प्राकृतिक रूप से मिला है हमें। आग लगाओ इसमें, लगाओ पत्थर में आग, जलेगा, ऊष्मा देगा, ऊर्जा देगा, मिलेगी आपको? कमेंट सेक्शन में बताओ ना भाई, कम्युनिकेट किया करो मेरे साथ, आप बातें किया करो, तब तो पता चलेगा कि हाँ आप समझ रहे हो। पत्थर में आग नहीं लगेगी, ऊर्जा देगा ही नहीं, तो पत्थर को हम ईंधन नहीं कहेंगे क्योंकि इसने हमको ऊर्जा नहीं दी, ठीक है, समझ रहे हो। तो पत्थर ईंधन नहीं है। लेकिन मैंने लकड़ी का नाम क्यों लिया कि जब लकड़ी को जलाएंगे तो लकड़ी ऊर्जा देती है, है ना। ऑक्सीजन की उपस्थिति में हवा जब रहती है तो लकड़ी जलेगी और फिर क्या देगी हमें, ऊर्जा देगी, और वही ऊर्जा जो है वो इसे क्या बनाती है, वो इसको ईंधन बनाती है। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक समझ आ गया है। ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आगे चलते हैं। अब अब देखो ईंधन का कैलोरी मान, अब यहाँ पे क्या आ गया, एक मान है, एक कैलोरी मान करके हम क्या निकालते हैं ईंधन का, कि एक माप निकालते हैं किसी चीज की, ठीक है। तो देखते हैं कि ईंधन का कैलोरी मान होता क्या है। किसी ईंधन का कैलोरी मान किसी ईंधन के एक इकाई द्रव्यमान या आयतन के पूर्ण रूप से जलने से उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा है। अब मान लीजिए कि हम हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है किसी ईंधन का कैलोरी मान, ठीक है। अगर हम बात करें कैलोरी मान को इंग्लिश में क्या कहते हैं, तो ये कहीं कहीं आपको अगर इसका इसका नाम जो है कभी कैलोरीफिक वैल्यू सुनने को आए तो वो क्या है, वो कैलोरी मान ही है, ठीक है। आगे देखिए, तो हाँ क्या बोला इन्होंने कि ये जो ईंधन का कैलोरी मान है ये अगर आपको निकालना है तो आपको करना क्या है कि देखो किसी ईंधन की एक इकाई, मतलब कि एक किलो लकड़ी ले लो, यहाँ पे दो शब्द प्रयुक्त हुए हैं, द्रव्यमान, आयतन। अब जो बच्चे समझदार हैं वो तो समझ गए होंगे, और जो बच्चे और भी ज्यादा समझदार हैं अगर उनको नहीं समझ आए तो मैं बता दूंगी, है ना। तो देखो समझदार बच्चों के लिए मैं बताती हूँ कि देखो जब द्रव्यमान यूज किया गया तो यहाँ पे ठोस की बात हो रही है। कोई भी जो ऐसा पदार्थ जो क्या है ठोस अवस्था में, मतलब ऐसे ईंधन की बात हो रही है जो ठोस अवस्था में। वहीं अगर आयतन की बात करें तो ये ऐसे ईंधन की बात कर रहे हैं जो द्रव्य द्रव अवस्था में है। किसमें है? द्रव अवस्था में, है ना। तो ईंधन जो होते हैं वो जरूरी नहीं सारे के सारे ठोस अवस्था में हो। लकड़ी ठोस है, कोयला ठोस है, लेकिन पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल ये सब तो द्रव अवस्था में है। तो इनका हम आयतन लेंगे। मैंने यहाँ एक किलोग्राम लकड़ी लिखी है, अगर मैं पेट्रोल लूंगी तो मैं लिखूंगी एक लीटर पेट्रोल। क्या लिखूंगी? एक लीटर पेट्रोल, ठीक है। तो ये हो गई इसका इकाई आय, चाहे इकाई द्रव्यमान हो जाए चाहे इकाई आयतन हो जाए। तो इस इकाई आयतन या इकाई द्रव्यमान में जो हमारा ईंधन है उससे कितनी ऊष्मा उत्पन्न हुई, कितनी ऊष्मा की मात्रा उत्पन्न हुई, उसी को हम क्या कहेंगे, उस ईंधन का कैलोरी मान। जब हम इस एक किलो लकड़ी को जलाएंगे, इस एक किलो लकड़ी से कितनी ऊष्मा की मात्रा जलती है, उसी को हम इस लकड़ी का क्या कहेंगे, कैलोरी मान कहेंगे। सेम ऐसे पेट्रोल का कैलोरी मान निकालना है तो एक लीटर पेट्रोल को जलाने पर कितना ऊष्मा की कितनी मात्रा प्राप्त होती है ये बताएगा पेट्रोल का कैलोरी मान, ठीक है। आगे देखें, तरल या गैसीय ईंधन के लिए ईंधन की मात्रा पर विचार किया जाता है, जबकि ठोस ईंधन के लिए कैलोरी मान का पता लगाने के लिए ईंधन के द्रव्यमान पर विचार किया जाता है। ठीक है, तो अब देखो, अगर हम तरल की बात करें या गैसीय ईंधन की बात करें तो उस समय पे क्या होता है कि उस टाइम पे ईंधन की कितनी मात्रा ली जा रही है, मतलब कि उसकी मात्रा किसमें, आयतन में, ठीक है, उस पे विचार किया जाता है। लेकिन अगर ठोस ईंधन है उसके कैलोरी मान का पता लगाना है तो ईंधन का द्रव्यमान उस पर विचार किया जाता है। ठीक है, तो ये तो हो गई ये बात। अब जो है ऊष्मीय मान या कैलोरी मान जो है उसका हम क्या देख लेते हैं, एक सूत्र देख लेते हैं। क्या होता है, ऊपर आता है ऊष्मा की मात्रा, कितनी ऊष्मा की मात्रा मिली, और नीचे उस ईंधन का द्रव्यमान, और इसके बगल में हम क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं आयतन। ओके, द्रव्यमान या फिर आयतन, ठीक, और ऊपर क्या आ जाएगा, ऊष्मा की मात्रा। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि इसे किससे वो किया जाता है, तो ये किलो जूल एवं किलोग्राम से नापा जाता है। ठीक है, यहाँ तक समझ आया? क्लीन कर दूं, अब अच्छे से दिख रहा होगा। ठीक है, ये, ये समझ आ गया ईंधन का कैलोरी मान क्या होता है और इसका ये जो सूत्र है क्या होता है, यहाँ तक आ गया। आगे देखें, आगे अब हम जानते हैं कि एक आदर्श ईंधन के लक्षण क्या होते हैं। ईंधन में भी देखिए, ईंधन तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन अगर हम बात करें आदर्श ईंधन की, तो आदर्श ईंधन के कुछ लक्षण होते हैं। ठीक है, आदर्श जैसे किसी बच्चे को हम कहते हैं बहुत आदर्श बच्चा है, ठीक है, आदर्श नाम का बच्चा नहीं बेटा, आदर्श बच्चा मतलब कि बहुत अच्छा बच्चा है ना, ऐसे बोलते हैं। तो आदर्श ईंधन, कौन सा ईंधन बहुत अच्छा है जिसको हम क्या कह सकते हैं, उसको हम आदर्श ईंधन कह सकते हैं। तो उसके कुछ लक्षण होने चाहिए, वह वैसे गुण दिखाएगा, जब वो वैसे गुण दिखाएगा तो वो क्या कहलाएगा, वो आदर्श ईंधन कहलाएगा। ठीक है, तो आओ वो गुण देख लेते हैं। इसका ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए। ऊष्मीय मान कैसा होना चाहिए, उच्च होना चाहिए। इससे कोई प्रदूषण नहीं होना चाहिए या दहन पर हानिकारक गैसें उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि आदर्श ईंधन उसी को कहेंगे कि जब उसे जलाया जाए तो प्रदूषण नहीं होना चाहिए, ठीक है, या फिर दहन पे किसी भी प्रकार की हानिकारक गैसें उत्पन्न नहीं होनी चाहिए।
क्योंकि कुछ ईंधन ऐसे होते हैं जिनको जलाने पे क्या होता है, प्रदूषण होता है। किस वजह से? क्योंकि जब उन्हें जलाया जाता है तो बहुत सारी हानिकारक गैसें उत्पन्न होती हैं, और जब ये हानिकारक गैसें उत्पन्न होती हैं तो उससे क्या होता है, उससे हमारी जो वायु है वो क्या हो जाती है, प्रदूषित हो जाती है, जिससे वायु प्रदूषण की घटनाएं बढ़ने लग जाती हैं। आया समझ? तो आदर्श ईंधन में ये गुण तो होना ही चाहिए। दूसरा हमने, पहला हमने क्या देखा था कि उसका ऊष्मीय मान उच्च होना चाहिए, मतलब कि अभी जो कैलोरीफिक वैल्यू हमने देखी थी, कैलोरी मान जो देखा था, वो हमेशा कैसा होना चाहिए, उच्च होना चाहिए, हाई होना चाहिए। आगे देखो तीसरा, ये कम कीमत का और आसानी से उपलब्ध होना चाहिए। अब आदर्श ईंधन में भाई सारी अच्छी चीजें होंगी ना, ऐसा थोड़ी ना हो सकता कि एक खामी निकाल लें हम, सब अच्छा होगा तभी हम उसे बोलेंगे आदर्श ईंधन। कीमत भी कम होनी चाहिए, दूसरी चीज आसानी से उपलब्ध हो, ऐसा नहीं कि मिल ही नहीं रहा है हमको, है ना, बहुत दूर कहीं जाना पड़ता है, किसी पूरे शहर में बस एक ही जगह पे मिलता है वो, क्योंकि उसकी क्या है, उपलब्धि कम है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, वो आसानी से उपलब्ध होना चाहिए, साथ में उसकी कीमत भी इतनी होनी चाहिए कि उसे ज़्यादातर लोग क्या कर सके, प्रयोग में ला सके। ठीक है, इसे संभालना, भंडारण और परिवहन करना आसान होना चाहिए। फिर इसको संभालना, इतना भी कोई प्रतिक्रियाशील नहीं होना चाहिए कि हर कहीं पे विस्फोट कर दे, आग जला दे, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। तो इसको संभालना, इसको आप भंडारण करना, घर में आराम से रखा जा सके या कहीं जहाँ भी बड़ी बड़ी जगह पे जहाँ रखा जाता हो, और इसका परिवहन, इसे एक जगह से दूसरे ले, जगह ले जाने में भी आसानी रहे, ऐसा ना हो कि हम इसे ले ही नहीं जा सकते, ऐसी कोई स्थितियां परिस्थितियां नहीं आनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें कैसी होनी चाहिए, आसान होनी चाहिए। इसका जो ज्वलन तापमान है मध्यम होना चाहिए। अब देखो ज्वलन तापमान मतलब जो जब ये जले तो इसके तापमान की बात करें तो ना तो ये बहुत लो जले कि मोमबत्ती की तरह जल रहा है हल्का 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 हल्का, है ना, ना तो ये बहुत लो होना चाहिए और ना ही बहुत हाई कि एकदम बम की तरह फट गया, ठीक, या वो भयानक सी आग होती है ना एकदम लपट वाली, कौन सी आग बताऊं अब मैं आपको, तो उस टाइप की ना तो बहुत हाई होना चाहिए, बहुत उच्च नहीं होना चाहिए, और ना ही बहुत निम्न होना चाहिए कि बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा कि जल भी रहा है कुछ नहीं। तो अगर देखो ऐसा कुछ होगा तो उसकी ऊष्मीय मान पे क्या पड़ेगा, असर पड़ेगा। ठीक, तो पहले वो बता दे रहे हैं कि ज्वलन तापमान कैसा होना चाहिए, मध्यम होना चाहिए, ना ज़्यादा तेज ना ज़्यादा कम। लास्ट पॉइंट देखें, इसमें दहन की दर मध्यम होनी चाहिए। अब जो दहन की का रेट है, वो भी मध्यम मध्यम होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जलाने लग गए तो बहुत देर बाद जल रहा है, ठीक, हम परेशान हो गए जलाते जलाते, जल क्यों नहीं रहा, जल क्यों नहीं रहा, तो बहुत टाइम लग गया, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। और ऐसा भी नहीं कि एकदम से लगा तो अचानक से जल जाए, है ना, हमको भी ना पता चला अचानक से जल जाए। जैसे बम फूटते हैं ना वो कभी कभी कि हमने बम पे लगाया, हमको भी नहीं पता होता, वो एकदम से फट जाते हैं। कभी कभी हुआ होगा आपके साथ दीपावली में, क्या हुआ होगा, आपने बम पे माचिस की तीली से माचिस मारी होगी, वो ऐसे ऐसे करके आधा आधा जला और फिर छूट गया। आपने सोचा ये तो जल ही नहीं रहा है, चलो फिर से जाके आग लगाते हैं। आप जैसे उसके पास गए फट से फट गया। होता है, हुआ है कि नहीं हुआ है? तो ऐसी चीजें भी इस तरह से भी उसकी जो दहन की दर है वो कैसी होनी चाहिए, वो मध्यम होनी चाहिए, ना तो बहुत तेजी से ना तो बहुत धीरे, है ना। तो इस तरीके से जो सारे लक्षण लिए रहता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम आदर्श ईंधन कहते हैं। यहाँ पे मैंने कितने आपको कुछ छह लक्षण बताए हैं। ये छह लक्षण किसके हैं? ये छह लक्षण आदर्श ईंधन के हैं। ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। आगे देख लें, आगे बात करते हैं जीवाश्म ईंधन की। ईंधन तो जान लिया आपने, अब ये जीवाश्म ईंधन क्या है, क्योंकि इस शब्द का भी प्रयोग होने वाला है। तो भाई क्या है ये जीवाश्म ईंधन? तो देखो, कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसें जैसे खत्म होने वाले प्राकृतिक संसाधनों का निर्माण जीवित जीवों के मृत अवशेषों से हुआ था। अब हमारा पाठ क्योंकि क्या है, कोयला, पेट्रोलियम और हम पढ़ेंगे इसमें प्राकृतिक गैसों के बारे में। ठीक है, कोयला ला को क्या हो जाता है, मैच क्यों हो जाता है कोयला, ठीक, पेट्रोलियम और एक और क्या बोला मैंने, प्राकृतिक गैस। ये सभी क्या है बेटा कि ये सभी चीजें जो हैं ये ये क्या है, पहले तो पहले तो मैं आप लोग को बता दूं ये सभी क्या हैं, ये सभी हैं प्राकृतिक संसाधन। ये हमें किसके द्वारा प्राप्त होते हैं, ये हमें प्रकृति के द्वारा प्राप्त होते हैं। दूसरी चीज बहुत जरूरी कि ये जो है प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत भी किसमें आते हैं, ऐसे नहीं बनाती हूँ, ये तो गलत बन गया हमारा, है ना, पूरा चार्ट ही गलत बन जाएगा हमारा। सबसे पहले मुझे लिखना चाहिए नीचे प्राकृतिक संसाधन, ओके, प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत हमने दो तरह के प्राकृतिक संसाधन पढ़े थे। इसकी अगर मैं बात कर दूं तो ये कौन से? मानवीय क्रियाकलापों से नष्ट होने वाले हैं। ओके, मानवीय क्रियाकलापों से जो नष्ट होने वाले प्राकृतिक संसाधन हैं वो कौन से हैं? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस। ठीक है, ये तो हो गया, जान गए क्या है प्राकृतिक संसाधन है, कौन से मानवीय क्रियाकलापों से नष्ट होने वाले, कौन? कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसें। अब इनका निर्माण कैसा कैसे हुआ है? तो इनका निर्माण जो है वो जीवित जीवों के मृत अवशेषों से हुआ है। ठीक है, इनका निर्माण कैसे हुआ है? तो इनके निर्माण में, इनका निर्माण जो है वो जीवित जीवों के मृत अवशेष। अब इसका तात्पर्य क्या है मैडम, सीधे सीधे शब्दों में क्यों नहीं बताती हैं आप? जीवित जीवों के मृत अवशेष अवशेष से तात्पर्य यह है जो भी चीज जीवित थी, जितने भी जीव, अब जीवित जीव में कौन आते हैं? प्राणी हो गए, पक्षी हो गए, है ना, मछलियां हो गई, ये सारी चीजें हो गए। साथ के साथ बिल्कुल नहीं भूलना है हमारे पेड़, ठीक है, वो भी जीवित ही हैं, सजीव में आते हैं। तो ये सारे जो जीवित जीव थे इनके मृत अवशेष जब ये मर जाते हैं, ठीक है, उसके बाद ये मिट्टी में दब जाते हैं। मिट्टी के नीचे जब दबते जाते हैं दबते जाते हैं तो इसके बाद इनके अवशेषों से किसका जन्म होता है, क्या बनता है? कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसें बनती हैं। ठीक है, इनके किनके? जीवित जीवों के मृत अवशेष से। आगे देखो, अच्छा इसको और क्या कह सकते हैं? इनको हम कह सकते हैं जीवाश्म। ठीक है, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? जो जीवित जीवों के मृत अवशेष है ना, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं? उन्हीं को हम बोलते हैं जीवाश्म। अतः इन्हें जीवाश्म ईंधन कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको? जीवाश्म ईंधन कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इनका प्रयोग किसके रूप में होता है बताइए? देखिए ये हो गए जीवाश्म, जीवाश्म से बने ये, इनका प्रयोग होता है ईंधन के रूप में, तो ये क्या कहलाए? ये कहलाए जीवाश्म ईंधन। तो अब समझ आया कि जीवाश्म ईंधन कैसे कहलाए। ठीक है, कोयला और पेट्रोलियम बहुत महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है और आधुनिक समाज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब अगर हम बात कर लें कोयला और पेट्रोलियम की, तो ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है। ठीक है, और इनका जो हमारे समाज है, समाज क्या हमारे पूरे जीवन में ठीक है, इनका बहुत महत्वपूर्ण क्या है, इनकी भूमिका है। ये पृथ्वी की भूपर्पटी में पाए जाते हैं। अब ये पाए कहाँ जाते हैं? ये पृथ्वी की भूपर्पटी में पाए जाते हैं। इनका खनन करके इनको निकाला जाता है और फिर क्या किया जाता है, इनका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो ये क्या हो गए यहाँ तक। अच्छा, मैंने आधा संसाधन लिखा था, ये लो संसाधन, ठीक है, वो मिट गया होगा। तो यहाँ तक समझ आया कि क्या है और ये यहाँ पर जीवाश्म ईंधन क्या है। क्लीन कर दूं, ठीक है, आगे देखें, देख लिया, चलो। तो ये क्या हो गया, ये हमारा क्या हो गया, कोयला पेट्रोलियम का ईंधन वाला भाग हो गया। यहाँ पे हमने क्या जान लिया, यहाँ पे हमने ईंधन के बारे में जान लिया कि ईंधन जो है वो क्या होता है, ठीक है। फिर ईंधन का कैलोरी मान क्या होता है हमने वो भी देख लिया। उसके बाद हमने क्या जाना, हमने जाना कि आदर्श ईंधन क्या होता है, उसके क्या लक्षण होते हैं। और फिर उसके बाद हमने सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे महत्वपूर्ण जानी, वो है क्या, जीवाश्म ईंधन। कि जीवाश्म ईंधन क्या है। बेटा जीवाश्म ईंधन को याद रखना, क्योंकि आगे अब हम सिर्फ जीवाश्म ईंधन के बारे में ही पढ़ने वाले हैं। हमारा कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, हम इन्हीं के बारे में आगे क्या करने वाले हैं, और ज्यादा अच्छे से पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो अब अगली क्लास में आप क्या करोगे कि अभी तक आपने जितना भी पढ़ा है उसको अच्छे से एक बार रिवाइज करके आना है, फिर से पढ़ के आना है, ताकि जब हम नेक्स्ट क्लास में नया टॉपिक स्टार्ट करें, नई चीज़ पढ़ें, तो हमको क्या, हम कुछ भी चीज़ भूलें नहीं और सबको अच्छे से क्या कर पाएँ, कनेक्ट कर पाएँ। तो अब इसके आगे की जो कहानी है हमारे पार्ट की, वो हम कहाँ देखेंगे, हम देखेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। तो नेक्स्ट जितने भी वीडियो आने वाले हैं और इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और ऐप से। मैग्नेट ब्रेन्स है इंडिया का number one hundred percent free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज भी हैं जो यहाँ स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहे हैं, और ये सभी टॉप कोर्सेज जो हैं वो आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में। और इन कोर्सेज के लिए आपको किसी भी तरह का कुछ भी पे नहीं करना पड़ता, क्योंकि ये क्या है, ये है हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।